हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bore और आज मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं फ्री हैंड mapping की एक और क्लास। आज की इस क्लास में बेसिकली हम क्या देखने वाले हैं तो आप सभी ने बेहतर तरीके से थंबनेल में देख लिया होगा। आज हम पूरे यूरोप को कवर करने वाले हैं। याद रखिए हम किस प्रायद्वीप की बात करें, हम किस महाद्वीप की बात कर रहे हैं और क्यों मैंने प्रायद्वीप वर्ड यूज करा। याद रखिए कि mapping का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना नहीं होता कि हम जो है उस स्थान की जो मार्किंग्स हैं उसे एटलस पर मार्क कर लें, कुछ एक आध जानकारी उसके बारे में देख लें और that's it. याद रखिए mapping में अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए जिस चीज को आपने एटलस पे मार्क करा। अगर मैं आपसे कहूं तो एक पोर्ट है रशिया का जिसे पांच महासागरों का बंदरगाह कहा जाता है। एक सागर है रशिया का जिस सागर से जो है वो पांच समुद्रों में एंटर करा जा सकता है। कौन सी ऐसी नहर है, कौन सी ऐसी कैनाल है जिसे कहा जाता है कि सुएज के बाद दुनिया की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण कैनाल है। क्या कारण है कि जो यूरोप है इतनी सारी डिस्कवरीज कर पाया? Everything is related with geography. याद रखिए कि ज्योग्राफी एक पेरेंट सब्जेक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं कि जिसका ज्योग्राफी बेसिकली स्ट्रांग होगा उसका हिस्ट्री स्ट्रांग होगा, उसका पॉलिटी स्ट्रांग होगा, उसका आईआर स्ट्रांग होगा। तो आज की इस क्लास में हम एक टोटलिटी में देखने वाले हैं, एक पूरे क्रम में देखने वाले हैं कि यूरोप हमें किस प्रकार का दिखाई देता है। याद रखिए कि यूरोप की ज्योग्राफी इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पाएंगे कि ये इंडिया की पॉलिसी है बेसिकली कि हम रशिया के बाद, आप, आप देखेंगे जो स्थायी देश हैं यूएन के, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबर्स हैं, उसमें एक मेंबर हमारा या हम उसके लिए एक अलाइन है, फाइन, वो रशिया है। देखेंगे आप कि यूक्रेन रशिया वॉर में India never used to talk against Russia. हम यूक्रेन रशिया वॉर में कभी भी रशिया के अगेंस्ट नहीं बोले। इसी में आप पाएंगे कि भारत यूरोप की ज्योग्राफी से भली भांति परिचित है। याद रख लीजिए यूरोप का दूसरा सबसे बड़ा देश फ्रांस है और आप देखेंगे कि लगातार इंडिया जो है फ्रांस के साथ अपने रिलेशन इंप्रूव करने की बात करता है। इंडिया का एक एम्बिशियस ड्रीम है कि हम भी जो है सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर बने और इस परमानेंट मेंबरशिप के लिए इंडिया के अगेंस्ट चाइना आता है। परमानेंट मेंबरशिप की जब बात होती है उस समय रशिया के बाद हमारे सपोर्ट में फ्रांस दिखाई देता है। आप पाएंगे कि कश्मीर डिस्प्यूट में जब पूरा यूरोप हमें क्रिटिसाइज करता है, कहीं ना कहीं जो है वो रशिया के सपोर्ट से और साइलेंट सपोर्ट ऑफ फ्रांस हमें देखने को मिलता है। फाइन, कई बार अगेंस्ट भी रहा है, पर जियोपॉलिटिकल चेंजेस हैं। यहां ध्यान दें कि पावर एक्सिस चेंज होते हैं यूरोप में और यूरोप के अंदर इंडिया की जो एंट्री है, इंडिया के जो फॉरेन रिलेशंस हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब इसी प्रकार से आपको हर एक चीज समझने की आवश्यकता है, एक एक जियोपॉलिटिकल एंगल को समझने की आवश्यकता है। आज की इस क्लास में हम उसे कवर करने का प्रयास करें। फाइन, देखिए मैं स्टार्ट करूं क्लास को उसके पहले याद रखिए कि आपको जो है अगर इतना कंटेंट आप तक पहुंच रहा है, आप इसे देख रहे हैं, तो ये आपकी एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इसे जो है थोड़ा सा पुश करें, थोड़ा सा शेयर करें, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप तक ये चीज़ें पहुंची हैं। दूसरी चीज़ याद रखें, एक एक स्टूडेंट के कमेंट में रीड करता हूं। आप बेशक अपने जो ख्याल हैं, अपने जो थॉट हैं, उसे लिखा करें, फाइन। और मैं देखता हूं कि बहुत सारे लोग जो है वो कमेंट्स में काफ़ी इंगेजमेंट शो करते हैं। I really want to appreciate them. साथ ही ये याद रखें कि अगर आप जो है UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं, आपके पास P2I batches का ऑप्शन अभी ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर तक अवेलेबल है। ये बैचेस में अभी एडमिशन्स हो रहे हैं और मैं ये मानकर चलता हूं कि मैं आप सभी लोगों को इन क्लासेस में मिलूंगा, आप सभी लोगों को मैं इन क्लासेस में देखूंगा। याद रखिए कि ये अपॉर्चुनिटी है आपके पास कि आप अपनी वैलिडिटीज को जो है वो डिसाइड कर सकते हैं कि आप किस वर्ष जो है एग्जाम देना चाहते हैं। मैं स्पष्ट कर दूं, वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी आपको, एक मेंटर अलॉट होगा, वो मेंटर जो है वो आपको वन टू वन जो है वो गाइड करेगा। आपको साथ में डेली का एक क्वेश्चन मिलेगा, उसकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होगी, क्लास में उसका डिस्कशन होगा। साथ ही सारे क्लासेस आपके पास लाइव अवेलेबल होंगी, अगर आप कुछ मिस कर जाते हैं आपके पास रिकॉर्डेड फॉर्म में होगी। साथ ही आपके पास हैंड रिटन नोट्स आएंगे, यानी कि हाथ से लिखकर जो फैकल्टी ने पढ़ाया है, एक तो जो बोर्ड वर्क है वो आएगा, साथ में फैकल्टी ने जहां से पढ़ाया है वो क्रक्स आएंगे, और साथ में जो है आपको हमारे द्वारा लगाया हुआ एक एक्सपर्ट जो क्लास को लाइव देख रहा होगा वो नोट्स बनाकर आपको उस क्लास के सेंड करेगा, और ये भी विद इन टाइम। आप सोच कर देखें कितना कुछ है इस चीज में, आपकी तैयारी नेक्स्ट लेवल हो जाएगी। और साथ में एसआईपी प्रोग्राम यानी कि प्री के एग्जैक्ट पहले एक क्रैश कोर्स होगा आपका, इसकी कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट देने की आवश्यकता नहीं है। इसी के साथ आपका जो है एक प्रोग्राम होगा जहां पे आपका प्री अगर क्वालिफाई होता है, आप मेंस देने जाते हैं तो टेंशन की बात नहीं है, आपको जो है बुला लिया जाएगा, StudyIQ अपने खर्चे पर अपने स्थान पर आपको जो है वो तैयारी कराएगा आपके मेंस की। इसमें इंटरव्यू भी इंक्लूडेड है। और याद रखें कि आपको आने वाले समय में एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। याद रखिएगा कि ये अपॉर्चुनिटीज बार बार नहीं आती, आपकी एज, आपका एंथू जिस लेवल पर आज है वो हमेशा नहीं रहेगा। अगर आप यूट्यूब से पढ़ सकते हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप इन बैचेस में आकर अपनी सक्सेस को इंश्योर कर सकते हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आप आएं और जब मैं क्लासेस लेने जाऊं तो मुझे फील हो कि हाँ, मेरी क्लासेस को बच्चे ने जो है अटेंड करके इसका पार्ट बना और उन्हें जो है वो फ्रूटफुल रिजल्ट मिल रहे हैं। I hope आप सभी आएंगे। और साथ ही याद रखें कि अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं भाई तो it is like a appreciation for me. इससे जो है हमारी टीम को ये पता चलता है कि मेरा वर्क जो है वो कैसा है। ये याद रखिए कि ये आपके हित की बात है, अगर आपका हित होता है तो आप जो है मेरा कोड यूज करेंगे तो फिर मुझे एप्रिसिएशन मिलेगा, दैट्स इट. बट ये हित आपका है, कोड यूज करने पर आपको जो है वो कॉस्ट मिनिमम पर पड़ेगा। फाइन, इसकी कॉस्ट जो है स्टार्ट होती है 23,999 से। This is वेरी नॉमिनल और ये अफोर्डेबल है। आपको जो है वो जो क्वालिटी मिलेगी उसके अगेंस्ट ये प्राइस कुछ भी नहीं है। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं, बस इतना समझ लीजिए कि मैं इस पे हंड्रेड परसेंट श्योर हूं। जो फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगे, जो कंटेंट आपके पास होगा, जो सुविधाएं आपके पास होंगी, वो इस कॉस्ट पर दो जन्म कोई नहीं प्रोवाइड कर सकता। मैं ये चीज आपको दावे से कहता हूं। Fine, quality does matter. चलिए, तो एक ये ऑप्शन अवेलेबल है। सेकेंडली याद रखें कि आपके पास जो है ऑप्शनल के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। याद रखें आपको सारे पॉपुलर जो ऑप्शनल्स हैं ये आपको मिल जाएंगे। इसमें ज्योग्राफी एज ऑलवेज ये मिलेगा, एंथ्रोपोलॉजी मिलेगा, सोशियोलॉजी मिलेगा, पीएसआईआर मिलेगा और आपके पास तीनों validities according to the cost mention है। ये आपको तब होगा जब आप जो है वो इस कोड को यूज करेंगे। इसके अलावा याद रखिए कि अगर आप जो है वो यहां पर सी सेट की क्लासेस लेना चाहते हैं तो सी सेट की क्लासेस भी अवेलेबल है सेपरेटली। आप इसे जो है वो हंड्रेड डेज की ये क्लासेस होंगी, फोर ट्रिपल नाइन में आप इसे प्रिवेल कर सकते हैं। बस इसकी क्लोजिंग डेट डिफरेंट है, थोड़ा सा इस चीज का ध्यान रखिएगा। फाइन, तो मैं उम्मीद करता हूं इन सभी क्लासेस में मैं आपको देखूंगा, आपका हमारा इंटरेक्शन होगा और हम आपकी तैयारी को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएंगे। चलिए, तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्लास को। ध्यान से देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये कि हम किस महाद्वीप की बात कर रहे हैं। तो पहले तो हम इसे प्लॉट करना प्रारंभ करते हैं। ध्यान से देखें, ये जो मैं प्लॉट करना स्टार्ट करूंगा, ये मैं भूमध्य सागर की सीमा ड्रॉ कर रहा हूं। इस स्थान पर आपको दिखाई देगा, इसे कहा जाता है ग्रीस। याद रखिए, इसके नीचे आएंगे तो इस, इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, इसे कहा जाता है इटली। इसी तरीके से आप आगे चलते हुए जाएंगे तो याद रखें, अब यहीं रुक जाएं और सुने, इसे कहा जाता है आइबेरिया, साइबेरिया नहीं, आइबेरिया का प्रायद्वीप। फाइन, अब यहां से आप चलना प्रारंभ करेंगे तो याद रखें कि ये स्थान जो है आइबेरिया का प्रायद्वीप दिखाई देगा। ठीक है, अब ऊपर जो है ये डेनमार्क वाला क्षेत्र है। फाइन, अब इसे अपने ना दिमाग में सेटल डाउन करना प्रारंभ करिएगा। ध्यान से देखें, जस्ट अ सेकंड, मैं इसे थोड़ा सा जो है वो शिफ्ट कर लूं नीचे, फिर हम कंटिन्यू देखते हैं। अब देखें, ये जो स्थान दिखाई दे रहा है बच्चे ध्यान से देखिएगा, ये अभी बनकर तैयार हुआ गल्फ ऑफ फिनलैंड। ठीक है, अब यहां आगे आइए, ये स्थान यहां जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं, याद रखिए ये आपको दिखाई देगा श्वेत सागर। फाइन, इसी प्रकार से जस्ट अ सेकेंड, श्वेत सागर थोड़ा सा हमें बाहर बनाने की आवश्यकता होगी। चलिए, तो ये आपको दिखाई देगा। इसके पश्चात जो है ये इस तरीके से आपको यहां पर जो दिखाई देगा, इसे कहा जाता है स्कैंडिनेवियन देश या Scandinavian countries. Just a few second, इसे थोड़ा सा हम एडजस्ट करते हैं। फाइन, आ जाए। इसी प्रकार से आपको जो है यहाँ पर स्कैंडिनेवियन देश दिखाई देंगे। इसमें कौन-कौन से देश आते हैं तो अभी मैं आपको बताऊंगा भी और आप लोग इसे नोट डाउन भी करेंगे। इसमें नॉर्वे आता है बच्चे, इसमें स्वीडन आता है, इसमें फिनलैंड आता है।
ओके, अब यहां आ जाएं, ये आपको दिखाई देगा इस प्रकार से ये श्वेत सागर है या व्हाइट सी है। यहां पर आपको जो है वो साइबेरिया रशिया वाला पोर्शन दिखाई देगा और इस प्रकार से आप चलते हुए इसे एंड कर सकते हैं। फाइन, तो इस प्रकार से कुछ ब्रॉडर सेंस में आपको यूरोप दिखाई देता है। अब इसमें याद रखिए कि यहां से यहां आने के क्रम में आपको दो जो है वो सागर दिखाई देंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। एक सागर जो आपको है इस स्थान पर दिखाई देगा, याद रखें इसे कहा जाता है ब्लैक सी। ब्लैक सी के बाद आपको इस स्थान पर जो है वो कैस्पियन सी दिखाई देगा, यानी कि कैस्पियन सागर, एक ब्लैक सागर, एक कैस्पियन सागर। I think is perfectly readable and understandable as well. Fine, अब देखें यहां पर आपको जो है, जस्ट अ फ्यू सेकेंड, यहां पर आपको एक पर्वत दिखाई देगा और यहां से आपको जो है वो समझना स्टार्ट करना है। याद रखिए इस पर्वत को कहा जाता है यूराल पर्वत। यूराल पर्वत जो है वो यूरोप को किससे अलग करता है बच्चे? एशिया से। ठीक है, मैं चाहता हूं ध्यान से समझिए। याद रखें कि जो एनर्जी, जो स्पिरिट मेरे अंदर है वो आपके अंदर भी जागे। फाइन, आप समझिए इस चीज को। अगर मैं आपसे क्लास में ये कह रहा हूं कि इसे रिपीट करें तो मैं ये चाह रहा हूं और ये मेरा मानना है और ये मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप जिस स्थान पर भी बैठकर पढ़ रहे हैं आपके माउथ से भी वही वर्ड्स निकलने चाहिए। फाइन, तो अगर मैंने आपसे कहा कि ये यूरोप है और यूरोप के उस साइड एशिया है, तो याद रखिए यूरोप और एशिया को एक पर्वत श्रेणी अलग करती है, नाम है इसका बच्चे यूराल पर्वत। क्लियर? तो सबसे पहले यहां पर यूराल पर्वत बनाएंगे और सेकेंडली ध्यान दें, याद रखिएगा इस स्थान पर हम ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे एक रिवर। कौन सी है ये रिवर? तो याद रखिए इसे कहा जाता है यूराल रिवर। फाइन, मतलब यूराल एक पर्वत भी है, यूराल एक नदी भी है। क्लियर? अब नेक्स्ट चीज ध्यान से सुने, मैं यहां पर लिखता भी जाता हूं। फाइन, जस्ट अ सेकेंड। जो यूराल है, जो यूराल पर्वत है, याद रखिए ये old folded mountain, old folded mountain, यानी कि ये पुराना वलित पर्वत का उदाहरण है। नवीन वलित पर्वत के उदाहरण कौन कौन से हैं? रॉकीज है, एंडीज है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, हिमालयाज है। All these are example of what? Young folded mountain, यानी कि क्या? नवीन वलित पर्वत। अब याद रखिए पुराना वलित पर्वत है, पहली चीज। दूसरी चीज याद रखिए कि ये क्या कर रहा है, ये यूरोप एंड किसका? एशिया, इसकी क्या करता है? नेचुरल बॉर्डर बनाता है, नेचुरल बॉर्डर फॉर्म करता है। अब देखिए नेक्स्ट चीज याद रखिएगा कि जो इसके पास एक नदी है, इसे कहा जाता है यूराल नदी, यूराल रिवर। इसमें याद रखिए ये कैस्पियन सागर में, कैस्पियन सागर में जो है अपना जल विसर्जित करती है। तो इस चीज को जो है आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। आ जाइए वापस इस स्थान पर। अब देखें, मैं बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन आपका यहां चाहता हूं। अब इस चीज को समझिएगा, याद रखें आपको कौन कौन सी चीजें ध्यान रखनी है। जैसे पहली चीज तो मैं यहां पर ही एक स्टेटमेंट लिख दूं, याद रखिए कि जो यूरोप है इसे कहा जाता है प्रायद्वीपों का, यूरोप जो देश महाद्वीप है इसे कहा जाता है प्रायद्वीपों का, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप। अब इसे प्रायद्वीपों का बच्चे प्रायद्वीप क्यों कहते हैं? तो प्रायद्वीप का मतलब ही है ऐसा लैंडमास, ऐसा स्थलखंड जो तीन दिशा से किससे घिरा हो बच्चे? सागर से। याद रखें कि यूरोप के अंदर जो है आपको दिखाई देता है सागर का, सागर का समकारी प्रभाव। अब ये समकारी प्रभाव क्या है, तो थोड़ा सा रुकिएगा, अभी इतना समझो कि सागर जो है एनक्रोच करता है, अतिक्रमण करता है इस स्थलखंड का, इस स्थलखंड पर चढ़ने का प्रयास करता है, ठीक है। मतलब सागर फैलता है, फैलने पर स्थलखंड को नीचे करता है, इसे बेसिकली क्या कहा जाता है? सागर का समकारी प्रभाव। अभी इसको थोड़ा सा समझिए, इतना ही आपको भी जानना है। मैं आगे इसको टेक्निकली और क्लाइमेटोलॉजी के टर्म्स में समझाऊंगा। ओके, अब देखिए, याद रखें कि जो यूरोप वाला भाग है इसमें पहले मैं रफली यहां पर यूरोप को एक बार ड्रॉ करता हूं। ओके, और यहां आप कुछ चीजें जो है वो समझे पहले। ये देखिए, ये याद रखें, ये एक प्राचीन सभ्यता वाला देश, इसे कहा जाता है ग्रीस। इसकी कैपिटल एथेंस है। लिखते जाइएगा इस सबको, लेकिन लाइव क्लास में लिखने का प्रयास नहीं करेंगे, ठीक है। समझिए, ये जो है इटली है, ये जो है ग्रीस है। पहले आप पूरा सुने और समझें। ओके, अब इसे आ जाएं, ये हमारा छोटा सा यूरोप बनकर रेडी है। ये आप ऐसा डायग्राम जो है वो बना लीजिएगा। अभी हम सिर्फ अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर रहे हैं, फाइन। अब समझो बच्चे, याद रखें, ये नीचे वाला पार्ट हटा देते हैं, हमारा जो है स्पेस ही खाएगा ये बस। चलिए देखिए, यहां पहली चीज याद रखो कि जो यूरोप है इसे प्रायद्वीप का प्रायद्वीप कहते हैं, पहली बात। यहां पर याद रखिएगा, जस्ट अ सेकेंड, यहां पर आपको जो है वो तीन देश दिखेंगे, ठीक। अब ये तीन देश क्यों जरूरी है तो सुनिएगा, याद रखें कि यहां पर ये जो देश हैं ये सी लेवल से बहुत ज्यादा ऊपर नहीं है, ये यूरोप का वो भाग है जो काफी थोड़ा सा जो है वो नीचे है, इसलिए इन्हें जो है लो लाइंग कंट्रीज कहा जाता है। फाइन, जस्ट अ सेकेंड, इसे कहा जाता है लो कंट्रीज या low lying countries, low lying nations, मतलब जिनकी ऊंचाई बहुत ज्यादा नहीं है। इसमें कौन कौन सा आता है? इसमें आता है बेल्जियम, इसमें आता है नीदरलैंड और इसमें आता है बेसिकली क्या, लग्जमबर्ग, ठीक। तो ये तीन देश आते हैं जिन्हें कहा जाता है लो लाइंग नेशंस, पहला बात, ठीक। अब यहां ध्यान से सुनिएगा, इसे मैं थोड़ा सा हटा दूं, आगे मैंने इसको लिख रखा है, सो डोंट वरी, ओके।
यहां तीन देश आएंगे, तीन नेशंस। कौन कौन से हैं? बेल्जियम, नीदरलैंड्स और लग्जमबर्ग। नीदरलैंड का पुराना नाम हॉलैंड है, लिख लीजिएगा कभी कंफ्यूजन ना हो, ठीक। अब आइए यहां ध्यान से देखें, याद रखिए आपको इस स्थान पर कौन सा, अब यहां पर ना मैं कुछ देशों के बारे में आपको बताने वाला हूं, तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप सभी जो है इसको नोट डाउन करेंगे, ठीक। अब देखिए याद रखें कि आपको ये जो प्लेस दिखाई देगा, जस्ट अ फ्यू सेकंड, ये जो प्लेस दिखाई देगा, नो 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 स्कैंडिनेवियन नहीं, पहले हम जो है यहां देखेंगे। याद रखें यहां पर जो आपको देश दिखाई देंगे इसे कहा जाता है बाल्टिक नेशंस, ठीक है। याद रखें ये बाल्टिक सी के साथ, यानी कि यहां पर एक सागर है लोकल सी, इसे कहा जाता है बाल्टिक सागर। आइए मैं आपको यहां पर उसे दिखा भी देता हूं। देखिए याद रखें कि आपको जो है यूरोप के अंदर कुछ सागर दिखाई देंगे, जैसे सुनिएगा ध्यान से, ये जो क्षेत्र आपको दिख रहा है, फाइन, ये वाला भाग इस प्रकार से, इसे कहा जाता है गल्फ ऑफ फिनलैंड, ठीक है। अब इसके बाद आएंगे तो याद रखें यहां पर जो सागर है ये वाला, ओके, इसे कहा जाता है गल्फ ऑफ बोथनिया, ठीक है। ये गल्फ ऑफ फिनलैंड क्लियर, उसके ऊपर गल्फ ऑफ बोथनिया, डन। अब इसके बाद नीचे आ जाओ, यहां पर एक सागर है, इसे कहा जाता है बाल्टिक सागर, ठीक है। तो ये बाल्टिक सागर, बोथनिया और क्या, गल्फ ऑफ फिनलैंड, ठीक। अब यहां पर जो सागर है याद रखिए इसे बेसिकली कहा जाता है नॉर्थ सागर या उत्तरी सागर, ओके। अब सोचिए कि आपको इनका क्रम याद रखना है। अब यहां पर एक फिजिकल ज्योग्राफी का डायमेंशन मैं आपको याद करा देता हूं। याद रखिए कि ये सागर जो है वो ध्रुवीय क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। आपने सुना होगा टब वाटर कल्चर, लिख लीजिएगा इस चीज को, टब वाटर कल्चर। क्या होता है टब वाटर कल्चर? तो आपने जो है इंडिया में बहुत सारे यूट्यूबर्स को देखा होगा, वो क्या करते हैं, वो विदेश जाते हैं और वहां पर जो है टब वाटर निकाल के पानी पी लेते हैं और बोलते हैं यहाँ का पानी इतना साफ है कि आप डायरेक्टली उसे पी सकते हो। समझिए वो जो टॉयलेट में भी पानी आ रहा है वो क्लीन क्यों है, उसका कारण है। उसका कारण क्या है कि ऊपर क्या है, ऊपर उत्तरी ध्रुव है। उत्तरी ध्रुव क्या हो रहा है, पिघल रहा है। भाई ग्लोबल वार्मिंग क्लाइमेट चेंज है, एवरीथिंग यूज टू मेल्ट, हर चीज पिघल रही है, ये ध्रुव भी पिघलेंगे। अब जब ये ध्रुव पिघलेंगे ना बच्चे, तो याद रखिए इसका पानी कहाँ आएगा, तो ये पानी चलते हुए जो है वो इस स्थान पर आता है, ठीक। तो ये जो सागर है, सबसे पहले गल्फ ऑफ बोथनिया, इसके बाद क्या फिनलैंड, इसके बाद क्या बाल्टिक। यहां से जैसे जैसे आप नीचे आओगे आप पाओगे सबसे ज्यादा, माफ कीजिएगा, सबसे कम खारा सागर कौन सा होगा, बोथनिया। उससे थोड़ा सा ज्यादा खारा कौन सा होगा, फिनलैंड। उसके नीचे आओगे बाल्टिक, उसके नीचे आओगे फिर ये नॉर्थ सी। याद रखें कि जो सागर जितना ज्यादा करीब है उत्तरी ध्रुव से, वो उतना ज्यादा क्या है, ताजे पानी का है।
क्लियर? तो इस चीज को आप लोग याद रखें, ऐसे आपका जो है वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, ऐसे आप जो है वास्तविकता में सिलेक्शन की ओर जो है अग्रसर होंगे। मैं ये मानकर चलता हूं कि आप सभी लोग इस क्वालिटी को, इस अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करोगे अपने अंदर भी, और इस चीज को हर सब्जेक्ट में डेवलप करने का रास्ता मैं आपको बता चुका हूं। फाइन, तो एक ये पार्ट हुआ। अब नेक्स्ट चीज आओ ध्यान से समझना। याद रखें कि ये जो एरिया है यहां पर, अब मैंने इसे यहां बना रखा है, ठीक, इसे कहा जाता है बाल्टिक, ठीक, बाल्टिक सागर से सीमा बनाने वाले देश, इन्हें कहा जाता है Baltic nations. Okay, just a second, इसे कहा जाता है बाल्टिक देश। अब यहां ध्यान से सुनना, याद रखो बाल्टिक देश में कौन कौन से आते हैं। फाइन, इसमें आते हैं तीन नेशंस, ठीक है। अब यहां ध्यान से समझना, याद रखिए जो तीन देश हैं इसमें कौन कौन सा आता है, लिथुआनिया, लातविया और एस्टोनिया, ठीक है। नाम याद करिएगा बाल्टिक देशों के, कौन कौन से, लिथुआनिया, लातविया और लिथुआनिया, लातविया और एस्टोनिया, ये तीन देश आते हैं। फाइन, अब यहां ध्यान दें, ये जो तीन देश हैं, ये तीन देश बाल्टिक देश कहलाते हैं, लेकिन यहां एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की आवश्यकता है। याद रखिएगा कि एक देश और है जो बेसिकली बाल्टिक देश का पार्ट नहीं है, लेकिन वो बाल्टिक सागर से सीमा बनाता है। एटलस पे देख लीजिए, आपको दिखाई देगा कि जो रशिया है वो बहुत पहले खत्म हो चुका है यहां से, ठीक है, वो बहुत पहले यहां पर आकर जो है एंड है, वो आगे रशिया नहीं है, लेकिन रशिया का एक छोटा सा क्षेत्र है जो यहां पर उपस्थित है। और याद रखिए रशिया का मेजर पॉलिटिक्स क्या है, मैं पहले भी बता चुका हूं, याद रखिएगा द थिंग इज रशिया एक समय पर सुपर पावर था, आज भी एक सुपर पावर से कम नहीं है, पर इसका सबसे बड़ा जो कॉम्पिटिटर है वो कौन है, वो है यूएसए। और याद रखिए यूएसए तक पहुंचने के लिए रशिया को अटलांटिक सागर में जो है वो एंट्री लेनी आवश्यक है, और अटलांटिक सागर में एंट्री के लिए ही रशिया जो है वो अलग-अलग मार्ग अपनाता है। इसमें याद रखिएगा एक बेहतर मार्ग है यहां पर, यहां रशिया जो है वो बाल्टिक सागर के साथ सीमा बनाता है। तो आपको याद रखना है कि भले ही रशिया बाल्टिक नेशन नहीं है, लेकिन बाल्टिक सागर के साथ सीमा जरूर बनाता है। बहुत छोटा सा प्लेस दिखेगा आप बाल्टिक सागर में मार्क करेंगे तो, पर है रशिया का वो क्षेत्र। वहां से रशिया जो है वो होते हुए निकल कर आ सकता है कहां, अटलांटिक सागर। फाइन, अब यह याद रखिए कि ये बाल्टिक देश है, तीन मैंने आपको बताया। अब ऊपर आ जाइए, यहां पर आपको जो है वो कुछ और देश दिखाई देंगे। मैं एक एक को डिटेल में बता रहा हूं और ये उम्मीद मैं आपसे रख रहा हूं कि आप सभी जो है इसे नोट डाउन जरूर कर रहे होंगे, लेकिन अभी नहीं करना है बच्चे। Fine, don't try to make notes while I am drawing, I am drawing और यू आर लिसनिंग.
first time. जब आप पहली बार देख रहे हैं तब आप लिखने का प्रयास नहीं करेंगे, ठीक है। अब आ जाइए, याद रखें कि इन देशों को क्या कहा जाता है, ठीक, इन्हें कहा जाता है बेसिकली स्कैंडिनेवियन, स्कैंडिनेवियन नेशंस या स्कैंडिनेवियन देश, ठीक। अब याद रखना बच्चे, ये जो स्कैंडिनेवियन देश दिखाई दे रहे हैं इसमें कौन कौन आता है? इसमें आता है नॉर्वे, इसमें आता है स्वीडन, इसमें आता है फिनलैंड, ठीक है। तो याद रखिए नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये तीन देश आपको यहां दिखाई देते हैं। इसमें याद रखें जो नॉर्वे है इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है ओस्लो या ओस्लो, ठीक। अब इसे थोड़ा सा जो है हम दूसरे स्थान पर लिख लेते हैं ताकि मैं इसके बारे में कुछ और जानकारी आपको बता पाऊं, ठीक है। अब याद रखें ये हम पॉलिटिकल पार्ट देख रहे हैं, यूरोप बड़ा है, हमें इसके बारे में ज्यादा चीजें देखनी है, ओके। तो यहां ध्यान दें, ओस्लो आपको ये दिखाई देगा, ये इसकी राजधानी है। याद रखिए ये एक बंदरगाह है, ये बंदरगाह है, आप इसे सुन बस लें, लिखना आपको तीनों की राजधानी बंदरगाह दिखाई देगी। याद रखिए इसकी राजधानी आती है नॉर्थ सी में, नॉर्थ सी में या उत्तरी सागर में, ठीक है। मतलब ओस्लो एक जो है बंदरगाह है, बंदरगाह है नॉर्थ सी का। इसी प्रकार से स्वीडन, इसकी राजधानी है स्टॉकहोम्स। और याद रखिए स्टॉकहोम्स जो है वो कौन से सागर में आता है? तो यहां पर आपको दिखाई देगा ये बाल्टिक सागर में आता है, बाल्टिक सी में आता है, ठीक। इसके अलावा फिनलैंड, याद रखिए इसकी राजधानी है हेलेंस्की, जेलेंस्की नहीं बच्चे, वो पीएम है यूक्रेन के, ठीक है। ये है हेलेंस्की। और याद रखिए जो हेलेंस्की है ये आता है बेसिकली गल्फ ऑफ फिनलैंड में। तो याद रखिएगा कि ये तीनों जो है वो देश। अब यहां सुनिए ध्यान से, याद रखिएगा कि कुछ डायमेंशंस आपको हमेशा पता होने चाहिए। इसमें ध्यान दें, जो नॉर्वे है इसे कहा जाता है मध्य रात्रि के सूर्य का देश, मध्य रात्रि के सूर्य का देश, ठीक। क्यों कहा जाता है? इसका कारण है, याद रखें कि नॉर्वे में रात में 12 से 3 के बीच में एक बार सीजन अनुसार एक बार जो है सूर्य निकल जाता है। अब क्यों निकल जाता है? तो आइए किसी दिन हम फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ते हैं, फाइन, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि अर्थ का जो आकार है, याद रखिए ये गोल हम कहते हैं, है जियोवाइड।
फाइन, जियोइड का मतलब है ये थोड़ा सा अनियमित है, गोल जैसा है बट थोड़ा सा अनियमित है, ठीक। अब अनियमित होने के कारण एक जगह से थोड़ा सा उठा हुआ है, जहां उठा हुआ है वहां बसा हुआ है नॉर्वे, इसलिए सूर्य की किरण जो है जब किसी स्थान पर पड़ती है दिन हो जाता है, लेकिन एक बार जो है वो तिरछी होने के कारण नॉर्वे में पड़ जाती है, इसलिए अचानक से रात में जो है सूर्य दिखने लगता है। ये पंद्रह बीस मिनट रहता है फिर चला जाता है। तो याद रखिए इस कारण जो है नॉर्वे को क्या कहा जाता है, मध्यरात्रि के सूर्य का देश। इसी प्रकार से याद रखिए जो ये सारे ही देश हैं, यहां पर आपको इन तीनों ही देश में फियोर्ड जो स्थलाकृति है, टोपोग्राफी है, ये दिखाई देती है। फाइन, अब ये फियोर्ड और खासकर नॉर्वे में तो क्लियर दिखती है, ठीक। अब ये क्या होती है, तो इस साल के UPSC में सीधा सीधा मेंस का प्रश्न ही था फियोर्ड स्थलाकृति। मैं आपको जो है वो ज्यादा समय तो नहीं दे पाऊंगा क्योंकि हम अभी फिजिकल ज्योग्राफी नहीं पढ़ रहे हैं, पर समझिएगा फियोर्ड इत्तेफाकन कल ही मैं जो है इसे पी टू आई बैचेस में पढ़ा रहा था और जो बच्चे होंगे उन्हें पता भी होगा, मैं लास्ट ही क्लास में इसे पढ़ा रहा था। आप देखेंगे इस प्रकार से जो है आपको एक डायग्राम याद आएगा जहां पर जो है हमने डिस्कस करा था कि फियोर्ड जो है ये वास्तविकता में क्या होता है। फियोर्ड जो है ये वास्तविकता में कुछ और नहीं है, यू आकार की घाटी है, जो कौन बनाता है, जो वास्तविकता में बनाता है एक ग्लेशियर। फाइन, अब याद रखें ये ग्लेशियर जो है जो यू आकार की घाटी बनाता है, ये यू आकार की घाटी खुलती है कहाँ, सागर में। और याद रखिए ये जहां सागर में खुलती है वहां सागर का पानी जो है आप पाएंगे कि इसमें आपको देखने को मिलेगा। फाइन, यहां पर जो है वो सागर का पानी भरा होगा, इसके आगे जो है वो सागर होगा, अंदर जो है एक नदी होगी और यहाँ पर आपको जो है हैंगिंग वैलीज या लटकती हुई घाटियां दिखाई देती हैं। फाइन, और ये जो लटकती हुई घाटियां हैं इसमें नदियां जो है वो झरने का निर्माण करती हैं। याद रखें हमने जैसा पढ़ा है, फाइन, याद करिए मैंने आपको पढ़ाया था एक झरने के बारे में, कौन सा था वो झरना, तो वो है नाइग्रा। फाइन, जो नाइग्रा वाटरफॉल है ये ओंटेरियो और इरी के बीच में स्थित है, और ओंटेरियो एरिया के बीच में जहां पर ये स्थित है वहां एक नदी है उसका नाम है नियाग्रा, और उस नदी जो है वो एक लटकती हुई घाटी में गिरती है। उस घाटी को बेसिकली कहा जाता है क्या, उस घाटी में गिरने वाले झरने को बेसिकली कहा जाता है क्या, नियाग्रा फॉल। ये फियोर्ड संरचना है। मैं एक लाइन में अगर आपसे कहूं तो इस चीज को लिख लीजिएगा कि फियोर्ड क्या होते हैं। फियोर्ड ऐसे यू आकार की घाटियां होती हैं जो सागर में खुलती हैं, जिनके पीछे आप देखोगे तो एक नदी होगी, जिनके सामने आप देखोगे तो एक सागर होगा, आसपास देखोगे तो पहाड़ होंगे और पहाड़ों से घिरते हुए झरने होंगे। इसे दिमाग में फिट कर लो, ठीक है। ये रिक्रिएशनल एक्टिविटीज अर्थात ये आपको जो है वो इंपॉर्टेंट दिखाई देगी इन टर्म्स ऑफ टूरिज्म। किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को बदल सकने की क्षमता रखता है पर्यटन, याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट। फाइन, तो एक ये हो गया। इसके अलावा फिनलैंड को जो है वो याद रखिएगा हजार झीलों का देश कहा जाता है।
फाइन, इसे हजारों झीलों का देश कहा जाता है। सामान्य सी बात है, यहाँ पर जो है झीलों की संख्या ज्यादा है। अब क्यों ज्यादा है इसको समझिएगा, फिजिकल ज्योग्राफी आएगी तो हम पढ़ेंगे कि ये पूरा एरिया एक समय पर क्या था, एक ये पूरा एरिया एक समय पर ग्लेशिएटेड था, यानी कि ये हिमनद से ढका हुआ था। याद रखिए हिमनद जब खिसकते हैं तो अपने साथ जो है बहुत सारी झीलों का, बहुत बेसिकली निर्माण करते हैं गड्ढों का, ठीक है। अब वहां से जब ये चले जाते हैं उन गड्ढों के अंदर पानी भरता है, वहां पर जो है फ्रेश वाटर लेक्स बनती है, ताजे पानी की झीलें बनती है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि फिनलैंड को जो है हजारों झीलों का देश कहा जाता है, नॉर्वे को जो है मध्यरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है। और स्वीडन के लिए याद रखिए कि ये तीनों बाल्टिक देश में माफ कीजिएगा स्कैंडिनेवियन देश में तीनों देश जो है वो रशिया के साथ सीमा बनाते हैं, लेकिन जो स्वीडन है याद रखिएगा ना ही ये रशिया के साथ सीमा बनाता है और ना ही ये नॉर्थ पोल के साथ सीमा बनाता है। यानी कि नॉर्थ पोल यानी कि उत्तरी ध्रुव और रशिया, इन दोनों के साथ ही सीमा नहीं बनाता है स्वीडन, ये दोनों बनाते हैं, बट ऑब्वियस है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये सब कुछ याद करेंगे, ये सब कुछ आपके दिमाग में कंसोलिडेट होगा और इसी को नेक्स्ट लेवल पर हम लेकर जाएंगे अब। फाइन, चलिए तो आई थिंक ये वाला पार्ट कंप्लीट हुआ, ये स्कैंडिनेवियन देश हुए, ये बाल्टिक देश हुए। अब आ जाइए दुष्ट ब्रिटेन के बारे में देखते हैं, ठीक है। तो यहां पर जरा मैं इसे जो है वो एडजस्ट करूं फिर ही हम दुष्ट ब्रिटेन को देख पाएंगे। आइए इसे जो है हम यहां लिख देते हैं जिससे आपको बेहतर अंडरस्टैंडिंग मिले। फाइन, तो आई थिंक ये अभी भी आपके लिए जो है वो रीडेबल होगा। मैं थोड़ा सा इसे जो है वो एडजस्ट भी कर देता हूं जिससे आप लोग को समस्या ना हो। फाइन, आ जाइए। यहां पर क्या था, यहां पर था basically Black Sea and Caspian Sea. Fine, ये जो हमने देखा ये है स्कैंडिनेवियन देश। तो ये जो है हमारा ये पोर्शन कंप्लीट हुआ। आपको स्कैंडिनेवियन देशों के बारे में ये जानकारी पता होनी आवश्यक है। आइए अब हम जो है वो देखना प्रारंभ करते हैं किसके बारे में, बेसिकली दुष्ट ब्रिटेन के बारे में। फाइन, और I don't think कि आप में से किसी को भी जो है वो किसी प्रकार की समस्या होनी चाहिए इस बात से कि हम ब्रिटेन को जो है वो दुष्ट कह रहे हैं, जो देश है हम उसे ही दुष्ट कह रहे हैं। फाइन, तो ये एक जो है वो देश है, वो देश जो एक समय पर जिसके लिए कहा जाता था कि इसका सूर्य अस्त कभी नहीं होता, इसका सूर्य कभी नहीं ढलता, हम उस देश के बारे में चर्चा करने वाले हैं। याद रखें आपको जो है इसके दो भाग दिखाई देंगे, मतलब यूरोप के में आपको जो दिखाई देता है ब्रिटेन, इसमें आपको दो पोर्शन दिखाई देंगे। इसमें अब आपको ध्यान रखना है कुछ चीजें, ध्यान दें। सबसे पहले तो ये है बेसिकली इंग्लैंड कह लीजिए, और ये है बेसिकली आयरलैंड, ठीक। अब समझिए, पहली चीज तो आपको यहां पर जो है एक चैनल दिखाई देगा, इसे कहा जाता है English channel. Just a second, याद रखें इंग्लिश चैनल जो है वो ब्रिटेन को मुख्य भूमि ऑफ यूरोप यानी कि मेनलैंड ऑफ यूरोप से अलग करता है इंग्लिश चैनल, ठीक है। अच्छा, और ये भी याद रखिएगा कि हम किसे इंग्लैंड कहते हैं। आइए मैं आपको स्पष्ट समझाता हूं, और याद रखिए आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट भी होगा। कारण क्या है? कारण यह है कि अधिकांश लोगों को पता नहीं होता इसके बारे में। अगर पहले से पता है भाई तो it is a very good thing, but नहीं पता तो याद रखिएगा कि जो यूके है, अच्छा, और ये सब जो मैं लिख रहा हूं याद रखें कि आप इसे जो है वो मेरी टेलीग्राम आईडी से डाउनलोड कर सकते हैं। ये है मेरी टेलीग्राम आईडी अभिनव बोरे ज्योग्राफी के नाम से, उस आईडी में से आप जो है वो डाउनलोड कर लें इस पीडीएफ को, ठीक है। चलिए, और हाँ, थोड़ा सा आप लोगों से मेरी ये जो है विनती है, रिक्वेस्ट है कि इस सीरीज को थोड़ा सा सपोर्ट करें, थोड़ा सा इसे जो है वो पुश करने का प्रयास करें, सजेस्ट करें, कुछ लोगों तक शेयर करें, ताकि ये कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। हम मोटिवेटेड फील करेंगे इस प्रकार के कार्य के लिए। अब वेरी वेरी थैंक यू, अगर आप इसे प्रमोट करते हैं तो इसे थोड़ा सा जो है शेयर करें। याद रखें कि यूके, अगर मैं आपसे कहूं यूके का अर्थ क्या है, यूके का अर्थ है यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड का मतलब क्या है बच्चे? यूनाइटेड का मतलब है मिलना। तो किसे मिलाया गया है? दो किंगडम्स को मिलाया गया है। कौन कौन से किंगडम है? एक याद रखिएगा, इसे कहा जाता था ब्रिटेन, ठीक, और याद रखें दूसरा है उत्तरी आयरलैंड, उत्तरी आयरलैंड। तो याद रखिए उत्तरी आयरलैंड और ब्रिटेन मिलके बनते हैं यूनाइटेड किंगडम। अब अगर आप इसमें से उत्तरी आयरलैंड हटा दोगे तो रहेगा सिर्फ ब्रिटेन, ठीक। अब याद रखिए जो ब्रिटेन है इसमें तीन देश आते हैं, इसमें आता है एक इंग्लैंड, एक आता है स्कॉटलैंड और एक आता है वेल्स। यानी कि इंग्लैंड स्कॉटलैंड और इंग्लैंड स्कॉटलैंड और Wales equals to Britain plus उत्तरी Ireland equals to United Kingdom. यानी कि यूनाइटेड किंगडम में आपको चार देश मिलेंगे, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स, उत्तरी आयरलैंड। उत्तरी आयरलैंड हटा लोगे तो ये तीन ब्रिटेन है, और इनमें से एक जो है वो कौन है? एक है लंदन, एक है बेसिकली इंग्लैंड, कैपिटल है उसकी लंदन, ठीक। ये पार्ट कंप्लीट हुआ। अब आ जाइए, ध्यान से देखिए, याद रखें कि ये जो बचा वाला पार्ट है, ठीक, देखिए क्या क्या बता देखा हमने, एक हमने देखा लो लैंड कंट्रीज, ठीक, इसमें कौन कौन सी आती है? इसमें जो है नीदरलैंड आती है, इसमें बेल्जियम आती है, इसमें लग्जमबर्ग आता है। इसके बाद हमने देखा बाल्टिक नेशन, बाल्टिक नेशन में कौन कौन सा देश आते हैं? लिथुआनिया, एस्टोनिया और लातविया। इसके बाद कौन से देश आएंगे? स्कैंडिनेवियन। इसमें कौन कौन से आएगा? नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। इसके बाद आता है इंग्लैंड, इंग्लैंड के लिए मैंने आपको बताया। अब जो नेक्स्ट चीज है याद रखें, यहां पर आपको देखने को मिलेगा, इसे कहा जाता है बाल्कन का प्रायद्वीप, ठीक है।
कौन सा प्रायद्वीप? आई थिंक आप लोग इसको समझ पाएंगे, इसे बेसिकली कहा जाता है बाल्कन का प्रायद्वीप। फाइन। अब ये आप मुझे बताएंगे कि बाल्कन के प्रायद्वीप में ये बाल्टिक नहीं है, बाल्कन है, ठीक है, याद रखें ये है बाल्कन प्रायद्वीप। ओके, अब बाल्कन प्रायद्वीप के लिए आप मुझे बताएंगे कौन कौन से देश आते हैं। एक हिंट मैं कर दूं, इसमें आपको ग्रीस दिखाई देगा, इसमें आपको जो है सर्बिया दिखाई देगा, इसमें कोसोवो दिखाई देगा। और ये याद रखिएगा बाल्कन प्रायद्वीप के दो स्थलरुद्ध देश, बहुत कम स्थलरुद्ध देश हैं, याद रखिएगा इसमें सर्बिया और कोसोवो है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सुपर इंपॉर्टेंट है, मैं वो बता दूंगा। याद रखिए इसमें सर्बिया आता है और कोसोवो आता है, ठीक है। तो आपको ये वाला पोर्शन दिखाई देगा, इसे बेहतर तरीके से माइंड में सेटल डाउन कर लें। इसके अलावा याद रखें यहां नीचे तरफ जो है आपको एक और जो है वो नेशन दिखाई देगा, कौन सा है ये देश? तो याद रखिए इसे कहा जाता है इटली, ठीक। और ये याद रखिएगा कि जो इटली है ये भी एक प्राचीन सभ्यता है। यहां पर आपको जो है वेटिकन सिटी दिखेगी जो रोमन कैथोलिक सेंटर है, यहाँ आपको पोप दिखाई देंगे जो उसके हेड है। इसके अलावा जो वेटिकन सिटी है भाई, इसकी जनसंख्या बहुत ज्यादा है, कुल मिला के कितनी, एक हजार के आसपास, फाइन। तो मतलब बहुत बड़ा नहीं है, ना ही जनसंख्या अनुसार, ना ही जो है वो क्या, ना ही वास्तविकता में क्षेत्रफल अनुसार, लेकिन अपने संस्कृति के लिए काफी फेमस है, ओके, अपने कल्चर के लिए काफी फेमस है, ओके। तो इस चीज को आपको याद रखना है कि जो वेटिकन सिटी है ये स्मॉलेस्ट नेशन है in terms of area as well as in population, okay. चलिए, तो और याद रखें कि यहां पर आपको जो है कैपिटल दिखाई देगी इटली की, जिसे कहा जाता है रोम, फाइन। अब देखें नेक्स्ट आपको जानना है यहां पर जो है, इसके बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूं, ये है बेसिकली ब्लैक सी, ये है बेसिकली कैस्पियन सी, और जो ब्लैक और कैस्पियन के बीच का क्षेत्र है, याद रखिए यहां पे आपको जो है वो एक पर्वत दिखाई देता है। याद रखिएगा अभी हम इसके बारे में देखने वाले हैं, इसे कहा जाता है कॉकेशस या फिर कॉकेशियस पर्वत। ये आपको अल्पाइन श्रेणी का विस्तार दिखाई देगा, हम आगे इसको देखने वाले हैं। तो यहां पर आपको जो है वो इतनी चीजें, इतने देशों के ग्रुप के बारे में पता होना आवश्यक है, अदरवाइज आपका जो है अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी कम होगी यूरोप के परिप्रेक्ष्य में। चलिए आई थिंक हम जो है इसे इतना समझ चुके हैं, अब हमें जो है वो आगे की ओर बढ़ना चाहिए। ध्यान दें, अब हम जो है वो इस वाले मैप पर जो है कार्य करेंगे। याद रखिए यहां पर आपको जो है एक सागर दिखाई देगा, इसे कहा जाता है व्हाइट सी, फाइन। ये है बेसिकली श्वेत या सफेद सागर, ठीक। ये सफेद सागर रशिया के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। कारण क्या है? कारण यह है कि इस सागर की सहायता से जो है रशिया ऊपर से बाहर निकल पाता है। कैसे निकल पाता है अभी हम भी निकालेंगे, फाइन। आइए ध्यान से देखें, मेरे में केस में जो है वो थोड़ा सा यहां बना हुआ है, थोड़ा सा इस साइड शिफ्टेड होता है, बहुत कोई समस्या नहीं होगी आपको समझने में। अब यहां पर देखिए, सबसे पहले तो हम पहले कुछ माउंटेन्स ड्रॉ करेंगे। याद रखिए कि ये पर्वत आपको दिखाई देंगे इसी स्थान पर, फाइन। ये आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे, इन्हें कहा जाता है बेसिकली स्कैंडिनेवियन पर्वत। मैं पहले भी इनके बारे में आप सभी से डिस्कशन कर चुका हूं। याद रखिएगा कि ये जो पर्वत हैं, ये पर्वत वास्तविकता में विश्व के कुछ सबसे पुराने पर्वतों में से एक हैं। लेकिन यहां मैं आप सभी का ध्यान इस ओर आकर्षित करना चाहता हूं, याद रखिएगा कि अरावली से पुराने नहीं है। फाइन। और ये भी याद रखिएगा कि जिस समय ये बने थे, ये पूरा पोर्शन जो है एक साथ जुड़ा हुआ था, अर्थात कैनेडियन शील्ड ये और ग्रीनलैंड वाला जो पोर्शन है ये आपस में जुड़े हुए थे। यही कारण है कि कैनेडियन शील्ड के पर्वत और ये पर्वत जो है एक ही आयु के हैं, एक ही प्रकार की चट्टानों से बने हैं, और याद रखिएगा इनका मुख भी एक ही तरफ है। क्लियर? तो यहां आपको जो है कुछ पुराने अवशिष्ट पर्वत दिखाई देंगे, इन्हें कहा जाता है स्कैंडिनेवियन पर्वत। और याद रखिए इसे ही कहा जाता है यूरोप का उत्तर पश्चिमी उच्च भूमि क्षेत्र। ठीक है, क्या कहा जाता है इसे? तो जस्ट अ फ्यू सेकेंड हम जो है इसका नामकरण कर दें। आइए इसे जो है थोड़ा सा फिल भी कर देते हैं तो आपको और बेहतर तरीके से अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। जस्ट अ फ्यू सेकेंड, याद रखें इसे कहा जाता है यूरोप का उत्तर पश्चिमी उच्च भूमि क्षेत्र। फाइन, आइए इसे जो है हम मार्किंग में मेंशन कर दें। और याद रखें आपको रिवाइज करते रहना है। फाइन, इसे कहा जाता है यूरोप का उत्तर पश्चिमी उच्च भूमि क्षेत्र। ठीक है, अब एक डायमेंशन आपको ये पता होना चाहिए। दूसरी चीज याद रखिए कि हम इसे थोड़ा सा जो है साइड कर लें, चूंकि ये वाला पार्ट हम पहले देख चुके हैं, इसलिए आई थिंक ये आपके लिए अब अंडरस्टैंडेबल होगा। Just a second, just a few second, हम इसे जो है थोड़ा सा क्लीन कर लें, फिर हम आगे डिस्कशन करते हैं। यहां पर याद रखिए कि आपको just just few second, fine, यहां पर आपको याद रखना है कि ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं कौन कौन से, तो ये वाला, यहां पर आपको याद रखना है कि ये जो आपको पर्वत दिखाई दे रहे हैं स्कैंडिनेविया के पर्वत, ये केवल और केवल नॉर्वे और स्वीडन में है, फिनलैंड में नहीं है। ठीक, और ये भी याद रखिएगा कि स्कैंडिनेवियन जो देश हैं आपने यहाँ लिख रखे हैं, इसमें एक चीज याद रखिए कि ये पर्वत हैं, लेकिन स्कैंडिनेविया अपने में कल्चर भी है। तो याद रखिए कल्चर के अनुसार अगर हम देखें तो स्कैंडिनेवियन देश कौन-कौन से हैं, तो इसमें दो देश और आएंगे कल्चर के अनुसार। ठीक है, उसमें कौन-कौन से दो देश और आते हैं, तो यहां आप नोट डाउन करेंगे। याद रखिए कल्चर के अनुसार यहां पर आपको जो है आइसलैंड भी मिलेगा। फाइन, आइसलैंड भी मिलेगा और ये भी याद रखिए यहाँ आपको जो है डेनमार्क भी मिलेगा। तो स्कैंडिनेवियन जो पर्वत है उनका विस्तार भले ही केवल इन स्थानों तक है, लेकिन ये याद रखिए कि जो कल्चर है वो आगे तक देखने को मिलता है। फाइन, तो ये आपको <coughs> ध्यान रखना है। इसे कहा जाता है व्हाइट सी। ओके, अब ये जो सागर हैं, आई थिंक आपको इनके नाम अब याद हो चुके होंगे, अगर नहीं हुए हैं तो मैं यहां पर लिख देता हूं ए, बी और सी के नाम से। फाइन, ए में आपको याद रखना है, सबसे पहले आपको जो है गल्फ ऑफ बोथनिया दिखाई देगा या बोथनिया की खाड़ी दिखाई देगी। इसी प्रकार से आपको याद रखना है इसके नीचे आपको जो है वो फिनलैंड की खाड़ी दिखाई देगी। और ये याद रखिए कि इसके नीचे जो है आपको क्या दिखाई देगा, इसके नीचे आपको दिखाई देगा क्या, बाल्टिक सागर। अब आइए इसके नीचे चलते हैं और इससे आगे बढ़ते हैं। ठीक, अब समझिए ये जो यूरोप का बचा हुआ क्षेत्र है जो आपको दिखाई दे रहा है, पहली चीज तो आपको ये याद रखना है कि ये पूरा ही क्षेत्र जो है आपको आ, मैदानी भाग दिखाई देगा और इस मैदानी भाग में हमें कुछ क्रियाकलाप करने हैं। आइए हम उन क्रियाकलापों को जो है वो कंप्लीट करते हैं। इस प्रकार से आपको दिखेगा। जस्ट अ फ्यू सेकेंड, मुझे दस सेकंड का टाइम दें, हम इसे जो है वो कंप्लीट करते हैं। और ये याद रखें कि ये जो जो भूमि आप बनाने वाले हैं अभी, बेसिकली जो क्षेत्र आप ड्रॉ करने वाले हैं, इस क्षेत्र के लिए याद रखिएगा कि ये जो क्षेत्र है वास्तविकता में ये ग्रीन एरिया है। फाइन, एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड। हाँ, ये जो क्षेत्र आपको दिखाई देगा ये क्षेत्र वास्तविकता में ग्रीन प्लेस में आता है। अब यहां ग्रीन से आशय क्या है, याद रखें यहां ग्रीन से आशय है वास्तविकता में ये क्षेत्र जो है वो मैदानी भाग है। ठीक, ये है बेसिकली एक मैदानी भाग। ओके, अब इस मैदानी भाग को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है यूरोप का उत्तर का मैदान। फाइन, आपको याद रखना है ये है यूरोप का, जस्ट अ सेकेंड, इसे कहा जाता है यूरोप का उत्तर का मैदान या यूरोप का मैदान। और यहां ध्यान देने योग्य है, याद रखें कि इस यूरोप के मैदान में जो है आपको दिखाई देगा एक शीतोष्ण घास का मैदान। फाइन, इसे कहा जाता है शीतोष्ण घास का मैदान। और याद रखिए ये जो शीतोष्ण घास का मैदान है इसे कहा जाता है स्टेपीज।
ठीक। और ये याद रखिए, ये जो स्टेपीज हैं इनके अधिकांश क्षेत्र को जो है रिक्लेम करा जा चुका है। और यहाँ पर जो है आज के समय आपको क्या देखने को मिलेगा, आज के समय यहाँ पे आपको कृषि देखने को मिलेगी। आइए मैं इसके बारे में आपको जो है कुछ और जानकारी देता हूँ। फाइन, ये हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, ये हम इस क्षेत्र के बारे में बात करने वाले हैं। ओके, तो आइए हम इसे जो है देखते हैं, ध्यान से देखिए। जो यूरोप का यूरोप का उत्तर का मैदान है, यहां ध्यान दीजिए, याद रखें कि यूरोप के उत्तर के मैदान में आपको सबसे पहली चीज तो याद रखना है कि यहां पर आपको घास के मैदान दिखाई देते थे, जैसा मैंने आपको बताया घास का मैदान देखने को मिलता है। सेकेंडली बच्चे प्लीज मेक श्योर याद रखें कि इसके अधिकांश भाग को जो है वो काटा जा चुका है, इसे रिक्लेम करा जा चुका है, ठीक। और ये याद रखिए जहां इसे रिक्लेम करा गया है, ठीक, वहां पर जो है वो हॉर्टिकल्चर अर्थात बागबानी, बागवानी कृषि ये करी जाती है। और याद रखिए यहां पर बागवानी कृषि के द्वारा जो है वो फलों का उत्पादन होता है, फलों का उत्पादन, ठीक है। और ये याद रखिए कि ये जो फलों का उत्पादन है इसमें भी कौन से फ्रूट्स होते हैं, तो यहां पर रसीले सीट्रिक या सीट्रस फ्रूट्स होते हैं, यानी कि खट्टे फल होते हैं। और याद रखिएगा इन्हीं खट्टे फलों से जो है वो क्या बनाई जाती है, वाइन बनाई जाती है, ठीक। और यही कारण है कि आपको यूरोप में जो है वो क्या दिखाई देगा, वाइन कल्चर दिखाई देगा, फाइन। और वाइन कल्चर में भी यहाँ याद रखिए कि जो फ्रांस है, जब आप कभी जो है वो, मैं उम्मीद करता हूं वैसे, और ये याद रखिए कि अगर आपको प्रोफेशनली करना है तो आपको आना ही पड़ेगा पी टू आई बैच में, बहुत मजा आएगा आपको पढ़ने में। जहां हम बायोम जब पढ़ते हैं तो वहां पर मैं आपको बहुत सारी चीजें बताऊंगा। याद रखें कि यहां पर जो है जस्ट अ फ्यू सेकंड, बस मैं आपको एक ऐसे ही इनिशियल फेजेस में कुछ जानकारी देना चाह रहा हूं। याद रखिए कि ये जो पोर्शन आपको दिखाई देता है, फाइन, ये है यूरोप का क्षेत्र। अब यहां ध्यान दें, यहां से जो है वो हवाएं चलना प्रारंभ होती हैं। इन्हें कहा जाता है बेसिकली क्या, इन्हें कहा जाता है वो पवनें जो यूरोप में क्या लाती हैं, वर्षा लाती हैं। अब याद रखिए ये वर्षा कब लाती हैं, ये वर्षा लाती हैं ठंडी में, और ठंडी में वर्षा होती है इसलिए जो ट्री है उसका ग्रोइंग पीरियड कम हो जाता है, इसलिए ट्री की हाइट कम होती है। तो अब ठंड में वर्षा होगी तो ट्री अपने आप को बचाने के लिए अपनी खाल के ऊपर जो है एक परत का निर्माण करेगा जिसे कॉर्क कहा जाता है, इसलिए यहाँ के ट्रीज को कॉर्क ओक ट्री कहा जाता है। कॉर्क क्या होती है, जिस खाल का उपयोग जो है कागज, जो कांच की शीशी होती है उसमें ढक्कन बनाने में होता है। आपने देखा होगा उस ढक्कन को जो है खोल कर निकाला जाता है, फाइन। ये कॉर्क क्या करती है, ये कॉर्क जो है वो किसी भी वाइन में कोई फ्लेवर, कोई टेस्ट नहीं छोड़ती, उसे एयर टाइट रखती है। अब देखिए सिट्रस फ्रूट्स होंगे, यानी कि जो खट्टे फल हैं वो होंगे या जूसी फल हैं वो होंगे, उन जूसों को जो है फर्मेंटेड करा जाएगा तो उससे वाइन बनेगी। उस वाइन को कांच की शीशी में रखा जाएगा और ढक्कन लगाने के लिए उसी पेड़ की छाल का उपयोग करा जाएगा। और ये छाल क्यों हुई है, ये छाल हुई है बेसिकली यहीं पर जो पवनें चलती हैं, यहाँ पर जो हवाएं चलती हैं, उन हवाओं के द्वारा जो वर्षा होती है, होती वो ठंड में है, इसलिए ट्री की हाइट कम होती है, पत्ते का आकार छोटा होता है, कॉर्क लगी होती है, और ये सारा कल्चर का पार्ट है। फाइन, तो ज्योग्राफी डिराइव्स दी कल्चर, भूगोल संस्कृति को जन्म देता है। क्लियर? तो यहां याद रखें कि इसलिए आपको जो है यहां पर वाइन कल्चर दिखाई देगा और इसमें आपको बहुत सारी वाइन दिखेगी। जैसे मैं अगर आपको बताऊं तो फ्रांस में आपको जो है वो शैंपेन दिखाई देगी, ये अंगूर से बनने वाली शराब है, लिखते जाइएगा, ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपको जो है वो पोर्ट वाइन, पोर्ट वाइन दिखाई देगी, याद रखिए ये पुर्तगाल में दिखाई देती है। इसी प्रकार से आपको जो है वो पोर्ट वाइन के अलावा चैंटी दिखाई देगी। अब मुझे बताइएगा ये चैंटी कहाँ की है? फाइन, ये चैंटी आपको कहाँ देखने को मिलती है? गूगल करिएगा मिल जाएगा। फाइन, तो ये वाइन के प्रकार है। तो एक तो यूरोप के मैदान का रिक्लेमेशन हो चुका है, वहां पर बागवानी करी जाती है, वहां पर जो है फलों का उत्पादन होता है और वहां पर मुख्यतः जो है ये फल देखने को मिलते हैं, जिससे इस प्रकार की वाइन का निर्माण करा जाता है। पहली चीज। फाइन, अब आ जाइए नेक्स्ट, ध्यान से देखें, याद रखें कि हमने इसके मैदानी क्षेत्र के बारे में देखा। अब आ जाइए यहां पर जो दूसरे क्षेत्र हैं इनके बारे में देखते हैं। सबसे पहले तो ध्यान दीजिए, याद रखें कि आपको इस स्थान पर जो है एक पठार दिखाई देगा और कुल मिला के आप इसे इस प्रकार से समझ सकते हैं कि ये जो है वो यूरोप का मध्यवर्ती क्षेत्र है। फाइन, अब यहां ध्यान दें, ये जो मध्यवर्ती क्षेत्र है यहां आपको कुछ पर्वत और कुछ पठार देखने को मिलते हैं। फाइन, आइए इसे जो है वो थोड़ा सा इंटरेक्टिव बनाएं, लर्नेबल बनाएं, अंडरस्टैंडेबल बनाएं। ठीक, ये याद रखें कि ये यूरोप का जो है वो मध्य वाला पठारीय क्षेत्र है। ठीक, इसमें आपको क्या-क्या देखने को मिलता है, जस्ट अ फ्यू सेकेंड याद रखिए। इसमें आपको एक तो इस स्थान पर कुछ पठार देखने को मिलते हैं। फाइन, अब देखिए दो पठार के नाम आपको पता होने चाहिए, सुपर इंपॉर्टेंट, याद रखें। पहला जो पठार है इसे कहा जाता है मैसेफ का पठार। फाइन, इसे कहा जाता है मैसेफ का पठार। फाइन, याद रखें कि ये फ्रांस में आता है। ओके, सेकेंडली है यहां पर मसेटा का पठार। ओके, अब याद रखिए जो मसेटा का पठार है ये पुर्तगाल और स्पेन के बीच में आता है।
पुर्तगाल प्लस स्पेन के बीच में, ठीक। अब इसके अलावा याद रखें कुछ पर्वत हैं, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिए। एक आपको इस स्थान पर जो है वो दिखाई देगा एक पर्वत, ये है बेसिकली जुरा पर्वत, ठीक। ये वही पर्वत है जो पर्वत जो है जहां पर डायनासोर के शुरुआती काल में जो है अंडे मिले थे। और इस प्रकार से आपको यहाँ पर एक और पर्वत मिलेगा, इसे कहा जाता है ब्लैक फॉरेस्ट। फाइन। तो ये जो मध्यवर्ती उच्च भूमि क्षेत्र है, आपको यहाँ पर कुछ पठार और कुछ पर्वत याद रखने हैं। इसमें से मैंने आपको दो बताए हैं, आपको इन दोनों का नाम याद रखना चाहिए और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको याद होगा भी। ये उच्च भूमि क्षेत्र है, इसमें जो पर्वत आ रहे हैं इसमें याद रखिएगा एक है जुरा पर्वत और दूसरा क्या है, दूसरा है बेसिकली आपका ब्लैक फॉरेस्ट। ब्लैक फॉरेस्ट मुख्यतः जो है वो जर्मनी में आता है। फाइन, तो आपको ये याद रखना चाहिए, ठीक। अब नेक्स्ट पे आ जाइए। याद रखें कि आपको यहां पर कुछ जो है वो क्या दिखाई देंगे, कुछ आपको इस स्थान पर पर्वत और भी दिखाई देंगे। याद रखें कौन से हैं वो, तो इसे बेसिकली कहा जाता है अल्पाइन पर्वतीकरण। अब ये अल्पाइन पर्वतीकरण क्या है, तो कभी हम, हम जो है वो फिजिकल ज्योग्राफी जब पढ़ेंगे तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि अलग अलग पर्वतीकरण हुआ है। अब ये पर्वतीकरण क्या होता है, मतलब उस समय उस एक्टिविटी के कारण, एक एक्टिविटी के कारण जो है वो पर्वतों का निर्माण हुआ था। फाइन, तो याद रखें यहाँ अल्पाइन का पर्वतीकरण आपको दिखाई देगा और इस अल्पाइन के पर्वतीकरण के कारण जो है कुछ पर्वतों का निर्माण हुआ, जिसमें से आपको याद रखना है। पर्वतीकरण का मतलब कुल मिला के है कि जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि अल्पाइन पर्वतीकरण ही, तो आपको समझना होगा कि अल्पाइन पर्वतीकरण से आशा है कि एक समय पर एक गतिविधि के कारण, वो गतिविधि के रिस्पॉन्स में पर्वत श्रेणी का निर्माण हुआ। अब वो जो गतिविधि हो रही थी वो जिस समय पर हुई और उसके कारण जितने पर्वत बने उसे कहा जाता है क्या, इस प्रकार का करण, अल्पाइन करण, ठीक है। तो अल्पाइन जो पर्वत है इसमें आपको जो है कुछ श्रेणियां दिखाई देती हैं। इसमें सबसे मुख्य है बेसिकली एल्प्स, ठीक। और याद रखिए जो एल्प्स है, इस एल्प्स में सबसे पहली चीज तो एल्प्स की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो मैं आपको बता चुका हूं एल्प्स का विश्व के सभी प्रमुख पर्वतों के बारे में। इसमें आपको याद रखना है कि जो एल्प्स है इसकी सबसे ऊंची चोटी, जस्ट अ सेकेंड, जो एल्प्स है इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है आपको माउंट ब्लॉन्क दिखाई देगी। और ये भी याद रखिएगा इसके दो विस्तार हैं, ठीक, वैसे तो तीन विस्तार हैं, आपको याद रखना है। एक जो इटली की तरफ जाता है, मैं इसे जो है अलग से मेंशन कर दूं जिससे आपको समझने में किसी प्रकार की समस्या ना हो। आइए यहां ध्यान से देखें, याद रखें कि आपको जो है इस प्रकार से जो एल्प्स दिख रहा है इसका एक विस्तार जो है स्पेन की तरफ जाता है, ठीक है। और याद रखिए जो स्पेन की तरफ जाता है वो विस्तार, जो माफ कीजिएगा स्पेन कह रहा हूं, इटली की तरफ जाता है, जो विस्तार इटली की ओर जा रहा है उसे एपी नाइन कहा जाता है, फाइन। और जो विस्तार ग्रीस की तरफ जा रहा है उसे पिंडस कहा जाता है, ठीक। लेकिन ये इतना ही बस नहीं है, फाइन। ये याद रखिएगा कि एक विस्तार इसका आगे भी है जिसे जो है कॉकेशस पर्वत के नाम से जाना जाता है। और ये याद रखिए इसके एक तरफ जो है वो ब्लैक सी है, एक तरफ जो है वो कैस्पियन सी है, ठीक। तो यहां आपको याद रखना है कि एक स्थान पर आपको ब्लैक सी दिखाई देगा, एक स्थान पर आपको कैस्पियन सी दिखाई देगा, फाइन। तो ब्लैक सी कैस्पियन सी के बीच में पर्वत है, ये अल्पाइन जो है वो पर्वतीकरण है और ये एल्प्स है। यहां आपको जो है एपी नाइन दिखाई देगा, यहां पर आपको जो है वो पिंडस दिखाई देगा। पिंडस जो है वो ग्रीस की तरफ जाता है और दूसरा याद रखिए एपी नाइन जो है वो इटली की तरफ जाता है। आई थिंक इतनी जानकारी जो है आपके माइंड में बेहतर तरीके से सेटल डाउन हो चुकी होगी और ये आपको पता भी होना आवश्यक है, फाइन। अब आ जाइए, आपने उच्च भूमि क्षेत्र देख लिया, ये वाला ऊपर वाला एरिया देख लिया। अब दूसरी चीज देखिए ध्यान से, याद रखें कि ये जो स्थान आपको दिख रहा है, आइए इसे जो है हम पहले द्वीप वाला पार्ट हम कवर कर लें, फिर हम जो है इस क्षेत्र की ज्योग्राफी और जियोपॉलिटिक्स पर आते हैं, फाइन। अब देखिएगा ध्यान से, अब देखिए ये कहलाता है भूमध्य सागर, ठीक। अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, जो भूमध्य सागर है, एक चीज तो भूमध्य सागर के लिए आपको याद रखना है कि इससे कौन-कौन से एशिया के देश जो है वो या फिर नॉन अफ्रीक नॉन यूरोपियन देश जो है वो सीमा बनाते हैं, फाइन। मैं पहले भी इसके बारे में आप सभी से डिस्कस कर चुका हूं, अगर आपको याद ना हो तो याद रखिए कि एशिया के कौन-कौन से देश हैं, तो इसमें ये देश आते हैं सीरिया, इजराइल, लेबनान, टर्की, ठीक है। ये याद रखिए, इसमें जो है वो तीन देश आ, चार देश आते हैं, Syria, Lebanon, Syria, Israel, Lebanon, Turkey, ये तीन देश आएंगे। इसी प्रकार से यहां पर आपको जो है वो ब्लैक सी दिखेगा।
यहां पर आपको कैस्पियन सी दिखेगा और ब्लैक सी कैस्पियन सी के बारे में मैं बता चुका हूं। अजरबैजान और ये कौन कौन से देश हैं इनके बीच में जो है वो कितने देश इसके साथ साझा करते हैं मैं बहुत बार बता चुका हूं। Bulgaria, Romania, Russia, Ukraine, Turkey, Georgia Black Sea से। फिर यहां पर आपको जो है अजरबैजान, रशिया और ये सारे देश दिखेंगे कैस्पियन सी से। मैं कई बार रिपीट कर चुका हूं, ठीक है, तो आपको ये याद होना चाहिए। यहां पर आपको जो है वो कॉकेशियस माउंटेन्स दिखाई देंगे और इसकी हाईएस्ट पीक है एल्ब्रुस और जो कि पूरे यूरोप की सबसे ऊंची चोटी कहलाती है, ठीक है। अब ये वाला पार्ट हो चुका, जस्ट अ सेकेंड। अब यहां ध्यान से देखें, याद रखिएगा, जस्ट अ फ्यू सेकेंड, याद रखिएगा कि ये जो आपको दिख रहा है क्या, भूमध्य सागर। आपको हमेशा याद रखना है कि भूमध्य सागर के केस में सबसे पहली चीज तो भूमध्य सागर के अंदर कौन कौन से द्वीप हैं। तो इस चीज को समझिए कि भूमध्य सागर के अंदर आने वाले द्वीपों का क्रम और साथ में वो कौन से देश में आते हैं ये आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि भूमध्य सागर में आने वाले देश कौन कौन से हैं या फिर आने वाले द्वीप कौन कौन से हैं, तो आपको सबसे पहले तो ये याद रखना होगा, एक द्वीप यहां दिखाई देता है एटलस में, जहां पर आपको यूरोप दिखेगा। बच्चे प्लीज मेक श्योर कि जहां आपको दिख रहा होगा वहां एक डॉट बस बना होगा भूमध्य सागर का। याद रखिए वहां नाम नहीं लिखा होगा। क्यों? क्योंकि ये एशिया का पार्ट है, फाइन। इसे कहा जाता है साइप्रस, ठीक। तो एक साइप्रस द्वीप है जो कहाँ आता है, जो आता है वास्तविकता में भूमध्य सागर के अंदर। इसके बाद याद रखिए यहां पर आपको एक द्वीप दिखाई देगा। आपको उत्तर से दक्षिण के बीच में क्रम याद रखना है। अब मैं किस प्रकार से आपको समझाऊं कि जो UPSC है वो ये प्रश्न पूछा करता है कि उत्तर से दक्षिण के क्रम में, पूर्व से पश्चिम के क्रम में द्वीपों का क्रम बताइए, तो आपको मैप बेस्ड एनालिसिस ही काम आएगा। याद रखिएगा कि ये कौन कौन से द्वीप हैं। यहां पे आपको दिखाई देगा क्रेटे। जो क्रेटे है ये किस देश में आता है, मैं यहां नाम भी लिख देता हूं, इसे कहा जाता है क्रेटे। और याद रखिए क्रेटे आता है ग्रीस के अंडर में। खुश। इसके बाद याद रखें एक द्वीप है जिसे कहा जाता है सिसिली और एक है जिसे कहा जाता है सैर्डिना, ठीक। अब याद रखिए सिसिली और सैर्डिना ये दोनों ही बेसिकली आते हैं किसके अंडर में, इटली के अंदर में, ठीक। अब इसके बाद याद रखिएगा कि आगे जाएंगे तो आपको कुछ और द्वीप भी दिखेंगे। अब जो नेक्स्ट है याद रखिए यहां पर आपको जो है वो एक दिखेगा और एक यहां पर दिखेगा। याद याद रखिए ये कौन सा है, क्रेटे, ये है सिसली, ये है सैर्डिना, ये है बेसिकली एक कोर्सिका। फाइन, कोर्सिका के लिए याद रखिए ये फ्रांस के अंडर में आता है। और फिर है बेलेरिक।
याद रखिए बेलरिक जो है स्पेन के अंदर में आता है। और फिर यहां बाहर आएंगे तो यहां पर आपको दिखाई देगा कौन से द्वीप, कैनरी द्वीप। और याद रखिए कैनरी जो है स्पेन के अंडर में आने वाले द्वीप हैं। और ये भी याद रखिएगा कैनरी द्वीप के नाम पर ही कैनरी जलधारा का नाम रखा गया। और याद रखिए कैनरी जलधारा ही वो मुख्य ठंडी जलधारा है जो सहारा के मरुस्थल के निर्माण के लिए उत्तरदायी है। ठीक है, अब ये जो बीच में आपको दिखाई देगा इसे एड्रियाटिक सी कहा जाता है। ठीक, अब मैं यहां पर कौन सी जल संधि है ये मैं आपको पहले करा चुका हूं। तो इस प्रकार से आप पाएंगे कि ये वाला पोर्शन जो है हमारा कंप्लीट होता है। कौन सा? द्वीप वाला। कौन कौन से हैं? Cyprus, Crete, Sicily, Sardinia, Balearic, Corsica, Corsica, Balearic. ठीक, तो ये सारे द्वीप हैं, ये हमारा पोर्शन कंप्लीट हुआ। अब आ जाइए, थोड़ा सा जो है वो एक पार्ट बचा हुआ है, इसे आपको याद रखना है। कौन सा? तो इसके लिए मुझे जो है वो सेपरेट एक मैप की आवश्यकता पड़ेगी। तो आइए पहले हम इसे जो है वो ड्रॉ कर लेते हैं। यहां ध्यान दें, ये है बेसिकली क्या, भूमध्य सागर का क्षेत्र, ये इटली वाला भाग, ये जो है आइबेरिया का प्रायद्वीप जहां पर हमने अभी मार्किंग करी, ये डेनमार्क वाला पोर्शन है, स्कैंडिनेवियन देश है, ये व्हाइट सी वाला पोर्शन है, और ये जो है इस प्रकार से आ जाएगा। ओके, अब देखिए याद से याद रखें कि यहां से एक ठंडी जलधारा आती है बच्चे, फाइन, एक माफ कीजिएगा गर्म जलधारा आती है इस तरीके से। ये क्या है? तो ये है नॉर्वेजियन जलधारा या नॉर्वेजियन ड्रिफ्ट। याद रखें कि इस स्थान पर आपको एक बंदरगाह दिखाई देगा। क्या नाम है उस बंदरगाह का? तो आइए, मैंने इसके बारे में कुछ लिख रखी है जानकारी, आप सभी को जो है वो थोड़ा काम आएगी। याद रखें कि एक बंदरगाह आपको दिखाई देगा जिसे पांच महासागरों का बंदरगाह कहा जाता है। क्या नाम है उसका? तो ये याद रखें कि बंदरगाह जो है वो बेसिकली पांच सागरों से जोड़ता है। ठीक, कौन से है वो सागर? तो देखिए पहली चीज तो ये है वो बंदरगाह, क्या नाम है इसका? मरमांस्क। ठीक, अब ये मरमांस्क जो है ये याद रखिए कि जस्ट अ सेकेंड, कहां गया भाई, आ, कुछ इस पर ये जो है यहां पर आपको दिखाई देगा। याद रखें कि ये वास्तविकता में पांच महासागर नहीं जाता, लेकिन ये एकमात्र ऐसा बंदरगाह है किसका? रशिया का। याद रखिए जो बेसिकली क्या करता है, जो बेसिकली जो है वो वर्ष भर ओपन रहता है।
ये याद रखिए कि ये कौन से स्थान में आता है, ये आता है बेसिकली उत्तरी ध्रुव के अंटार्कटिका, आर्कटिक वाले एरिया में, और आर्कटिक जो है वो जमा रहता है। लेकिन सिर्फ एक बंदरगाह है जो रशिया के लिए बैकबोन है, मारमास्क। कारण क्या है? कारण यह है कि गर्म जलधारा का पानी यहां आता है तो यहां की बर्फ पिघला देता है, और यहां की बर्फ पिघली रहने से रशिया के पास एक बैकअप होता है कि किसी समय अगर कॉन्फ्लिक्ट हो तो मारमास्क जो है वो रशिया टाइगर के माफिक जो है एंट्री करेगा। कहां पर? अटलांटिक महासागर। तो एक जो है जियोपॉलिटिकल डायमेंशन ये याद रखिएगा। अब इसी प्रकार से याद रखें कि इसके नीचे आपको जो है वो व्हाइट सी दिखाई देगा, सफेद सागर दिखाई देगा। मैं यहां पर लिख भी देता हूं, व्हाइट सी आपको दिखाई देगा, ठीक। अब व्हाइट सी से आप नीचे आओगे तो यहां पर आपको जो है एक बंदरगाह दिखाई देगा। फाइन, आई थिंक मैंने ये आपके लिए यहां पर लिख भी रखा है, ये लिख रखा है, याद रखें इसे कहा जाता है मॉस्को। याद रखें मॉस्को के लिए ये पांच बंदरगाहों का जो है वो पांच महासागरों का बंदरगाह बेसिकली इसे कहा जाता है। कुछ इस तरीके से आपको यहां पर दिखाई देगा। और इसके द्वारा जो है आप कौन से पांच सागरों में एंट्री ले सकते हो, तो देखिए एक आप व्हाइट सागर चले जाओ, यहां आप जा पाओगे। इसके नीचे याद रखें नहरों के द्वारा इसे जो है वो कैस्पियन सागर से भी जोड़ा गया है। इसे जो है वो आगे जाएंगे, ये ब्लैक सी है, इसी प्रकार से आप जाएंगे तो यहाँ आपको जो है वो कैस्पियन दिखाई देगा। तो आपको एक व्हाइट सागर मिल जाएगा, एक कैस्पियन सागर मिल जाएगा, एक बाल्टिक सागर मिल जाएगा और एक और है लगाडो, यहाँ पर है, थोड़ा सा इस स्थान पर आपको दिखेगा इस प्रकार से, थोड़ा नीचे यहाँ लगाडो। ये सारे सागर से जुड़ा हुआ है कैनाल्स और रिवर्स के थ्रू। फाइन, यानी कि रिवर और कैनाल के थ्रू जो है ये जुड़ा हुआ है इन सभी से, यानी कि रशिया इसको बेस्ट मैनर में यूज करता है अपने शिप्स को क्या करने के लिए, मोबिलाइज करने के लिए। फाइन, तो एक चीज इसके बारे में आपको ये याद रखनी चाहिए। फाइन, इसके अलावा बाल्टिक सागर के साथ सीमा तो बनाता ही है, तो ये भी रशिया के लिए एक बहुत बढ़िया जियोपॉलिटिकल एडवांसमेंट है। अब इसके अलावा रशिया जो ये है Europe है, इसकी प्रमुख नदियों के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, इसके लिए मैंने ये पहले से जो है लिख रखा है। याद रखें जो यूराल नदी है ये रशिया और कजाकिस्तान के बीच में है, एशिया और यूरोप इसे अलग करती है। इसी प्रकार से याद रखिएगा जो वोल्गा नदी है ये यूरोप की सबसे लंबी नदी है, और यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो रशिया का एक क्षेत्र है कौन सा, तो बेलगोरोड, फाइन, ये क्षेत्र बेसिकली जो है वो वोल्गा नदी के पास आता है। इसी प्रकार से आपको जो है वो पोलैंड की राजधानी, अब आपको मुझे बताना है कि पोलैंड की राजधानी कौन सी है, वो आपको इस नदी के किनारे जो है वो देखने को मिलती है। इसी प्रकार से एल्ब रिवर जो है वो जर्मनी और चेक रिपब्लिक इनकी सीमा बनाती है वास्तविकता में।
और ये भी याद रखिएगा ये प्राकृतिक सीमा बनाती है। फाइन। इसके अलावा स्प्री नदी जो है इसके किनारे जो है बर्लिन है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। राइन नदी के बारे में हमने बहुत डिटेल में डिस्कशन करा है। याद रखिए कि राइन नदी में मैंने यहाँ पर कुछ एरोज बना रखे, यानी कि उतने स्टेटमेंट आपको पता होने चाहिए। समय कम था इसलिए मैंने इसे नोट डाउन नहीं करा। याद रखें कि जर्मनी की राइन नदी जो है भ्रंश घाटी में बहने वाली नदी है। भ्रंश घाटी के पैरेलल में आपको जो है दो क्या दिखाई देते हैं, ब्लॉक पर्वत दिखाई देते हैं, भ्रंशोत्थान पर्वत दिखाई देते हैं। याद रखिएगा एक तरफ जो है ब्लैक फॉरेस्ट है, एक जगह जो है वॉसजेस है, यानी कि ब्लैक फॉरेस्ट जो जर्मनी में आता है, वॉसजेस जो जर्मनी और फ्रांस के में आता है, इसके बीच से राइन नदी निकलती है, यानी कि राइन नदी जर्मनी और फ्रांस की सीमा भी बनाती है। फाइन। और यह भी याद रखिए भ्रंश घाटी में बहती है। इसके मुख पर आपको मैंने मेरी फर्स्ट क्लास में ही बताया था, इसके मुख पर जो है वो रॉटर्स डैम है। ये रॉटर्स डैम से जो है शिप होते हुए इस नदी को पार करता है और जो है भूमध्य सागर में इसकी एंट्री होती है। इसके साथ यह भी आपको याद रखना है कि जर्मनी की और पूरे के पूरे यूरोप की सबसे व्यस्ततम अंतः जलमार्ग वाली नदी है राइन। क्लियर। इसके अलावा इस जहां से गुजरती है वो रूर रीजन है, आगे हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। याद रखें कि जो पेरिस की राजधानी, जो फ्रांस की राजधानी पेरिस है, वो सीन नदी के किनारे है। इसी प्रकार से जो लॉयर एक सिटी है फ्रांस की, वो जो है वो आपको यहां पर इसी नदी के किनारे दिखेगी। टागस नदी के लिए याद रखिए पुर्तगाल और स्पेन की सीमा भी बनाती है टागस, और पुर्तगाल की राजधानी भी टागस नदी के किनारे मैं बता चुका हूं पहले भी। इसी प्रकार से जो रोन नदी है ये स्विट्जरलैंड और फ्रांस इसकी सीमा भी बनाती है। और याद रखिए लियोन और मार्सेल ये दो सिटीज हैं फ्रांस की जो इसके किनारे देखने को मिलती है। ये मैं पहले प्लॉट कर चुका हूं या आपके जो है मैप पर अभी कल के ही वीडियो में, तो इसलिए मैं थोड़ा सा समय कम दे रहा हूं। याद रखें एक है पो रिवर जिसे इटली की गंगा कहा जाता है, एक टाइबर रिवर है जहां पर जो है जिसके किनारे आपको इटली की कैपिटल और Vatican City, Italy capital is Rome और वेटिकन सिटी ये टाइबर रिवर के पास दिखाई देगी। Danube, Dnieper, Dnieper, Danube, Dnieper, Dniester, Don, इनके बारे में एटलस में हम प्लॉटिंग कर चुके हैं। डॉन रिवर के लिए याद रखिएगा कि यहाँ पर रशिया का एक फेमस सिटी भी आता है। इसके अलावा टेम्स, इसके किनारे जो है London which is capital of England ये दिखाई देगी। इसके अलावा ऑक्सफोर्ड जिसका आप एटलस यूज करते हैं एक सिटी भी है, वो आपको इसी किनारे दिखाई देगा। इसके पास जो है रीडिंग एक शहर है वो भी आपको दिखाई देगा। फाइन। तो ये यूरोप की कुछ प्रमुख नदियां हैं, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए हम ज्यादा समय नहीं दे रहे। कुछ जीके जैसी चीजें आपको पता होनी चाहिए, UPSC में सामान्यतः नहीं आएगा, लेकिन अगर आ गया तो उस कंडीशन में आपके पास हर एक प्रश्न का उत्तर हो। इसके लिए आपको याद रखना है कि देखें फ्रांस सबसे पहले तो सेकंड लार्जेस्ट नेशन है किसका, यूरोप का। याद रखें सेकंड लार्जेस्ट क्यों, क्योंकि सबसे बड़ा है रशिया, मतलब लार्जेस्ट नेशन इज रशिया।
ठीक है। दूसरी चीज याद रखिए, इसे छोटा यूरोप कहा जाता है। अब इसे छोटा यूरोप क्यों कहा जाता है, तो इसका सिंपल सी बात है, याद रखें कि इसके कल्चर के कारण, इसकी डाइवर्सिटी के कारण। फाइन। दूसरी चीज याद रखिए, इसकी शैंपेन, जैसे मैंने बताया कि अंगूर से बनने वाली शराब के लिए काफी फेमस है। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा कि अभी जो मैंने कहा उसके परसेप्शन में रहकर इसे ना छोड़ दें, ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि मैंने पहले भी बताया है कि फ्रांस को इंडिया देख रहा है अपने एक इंपॉर्टेंट मित्र देश के रूप में। याद रखिए कि रशिया के साथ हम अलाइन हैं, हमारा अलाइनमेंट रहेगा भी, लेकिन हमें कोई जो है और भी चाहिए कहां, संयुक्त राष्ट्र संघ में हमारी परमानेंट मेंबरशिप को जो है वो स्ट्रेंथन करने के लिए या उस डिमांड को स्ट्रेंथन करने के लिए। अब वो स्ट्रेंथन कब होगा, जब हमारे पास परमानेंट मेंबरशिप के लिए कुछ पहले से जो परमानेंट मेंबर है उनका जो है एब्सोल्यूट सपोर्ट मिले। उसमें से एक फ्रांस है, पहले से है, बट उसकी ज्योग्राफी इंपॉर्टेंट हो जाती है उस डायमेंशन में। तो याद रखिए जर्मनी से अलग होता है वॉजेस पर्वत से, ये ब्लॉक पर्वत है। इंग्लैंड से अलग होता है बेसिकली इंग्लिश चैनल से, मैं आपको अभी बता चुका हूं। स्पेन से अलग होता है पिरेनीज से, मैं पर्वत वाले पार्ट में बता चुका हूं। अब आपको समझ में आएगा कि क्यों मैंने पहले से आपको जो है वो कुछ चीजें बताई, जैसे नदी बताई या पर्वत पठार बताई, जिससे आपके दिमाग में वो चीजें क्लियर रहे। फाइन, तब हम जो है वो चीजों को रिवाइज करते हुए पढ़ पाएंगे। तो थोड़ा सा मुझ पर विश्वास रखें, मैं बहुत सारे डायमेंशन आपको जो है एक एक करके समझाता जाऊंगा। ओके, अब इसके अलावा याद रखें इटली से अलग होता है एल्प्स पर्वत के माध्यम से, और यह भी याद रखिए स्विट्जरलैंड से अलग होता है जुरा पर्वत के माध्यम से। ठीक है, तो ये dimension I think absolutely is clear in your mind and I think and I believe कि आप जो है इसे नोट डाउन करेंगे, बट फर्स्ट टाइम पर नहीं। देखो दो बार वीडियो देखना है, एक बार जो है वो कब देखना है, जब मैं पढ़ा रहा हूं लाइव देखो, बढ़िया चल रहा है और समझो। जब ये कंप्लीट हो गया उसके बाद पेन कॉपी उठाओ और लिखना प्रारंभ करो। फाइन। और ये भी याद रखिए कि एक ट्राई कर सकते हो, देखो ये बाइंडिंग इन नेचर ऑब्लिगेटरी नहीं है, मतलब मतलब ये अनिवार्य नहीं है कि आप ऐसा करो, बट मुझे, मुझे ऐसा लगता है आप एक ट्राई कर सकते हो। आप एक काम करो, आप पहले पूरा वीडियो देख लो, ठीक, दूसरी बार भी देख लो, बंद कर दो उसको, साइड में रखो, एक वाइट पेज की कॉपी उठाओ और उसमें बनाना स्टार्ट करो, ठीक, पूरी प्लॉटिंग कर लो, सब कर लो, याद कर करके कि ये बताया था मैंने, ये बताया था, मतलब मैंने मतलब इस वीडियो में आप, मैंने बताया था, फाइन। और आप जो है उसको उस प्रकार से पूरा बनाने का प्रयास करो। उसके बाद वीडियो को देखो क्या छूट गया।
इससे क्या होगा, जो छूटा होगा वो आप लिख भी लोगे और वो परमानेंटली याद भी हो जाएगा। ये ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और अब नेक्स्ट पे आ जाते हैं। याद रखिए जर्मनी, तो मैंने आपको बताया जर्मनी की मुख्य नदी जो है वो राइन है, ये जर्मनी और फ्रांस की सीमा बनाती है। कील नहर, ये याद रखिएगा उत्तरी, आप आ जाएं, इसको मैं यहाँ पर दिखा देता हूं आपको, अन्यथा की स्थिति में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा। याद रखें यहां पर आपको जो है वो कील नहर दिखाई देती है, ये बाल्टिक सागर को जो है उत्तरी सागर से कनेक्ट करती है। ये याद रखिए सुपर इंपॉर्टेंट और एक इंपॉर्टेंट डायमेंशन है। ओके, अब इसमें याद रखें कि जो ओडर रिवर है ये जर्मनी को पोलैंड से अलग करती है। देखो राइन रवि जो है, राइन रिवर जो है वो जर्मनी को फ्रांस से, और ओडर नदी जो है जर्मनी को पोलैंड से अलग करती है। और ये याद रखें कि जो कील नहर है वो कनेक्ट करती है बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से। जर्मनी का एक फेमस एरिया है जिसे ब्लैक रीजन कहा जाता है या काला प्रदेश कहा जाता है। ये रूर रीजन है, ये अपने कोयले के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और याद रखें कि हम बार बार सुनते हैं भारत के परिप्रेक्ष्य में ये भारत का जो है रूर एरिया है, छोटा नागपुर पठार को जो है भारत का रूर रीजन कहा जाता है। कारण क्या है? कारण यह है कि विश्व में जहां पर भी कोयले का उत्पादन बहुत ज्यादा होगा उसे रूर कहेंगे, क्योंकि जो औद्योगिक क्रांति थी जो आई कहां पर थी? इंग्लैंड में। तो इंग्लैंड में आई हुई औद्योगिक क्रांति के लिए कोयला कहां से आया था? याद रखिएगा ये कोयला वास्तविकता में आया था रूर रीजन ऑफ जर्मनी से, और यहां से ही प्रवाहित होती है राइन और रोन नदी। माइंड में इस चीज को क्लियर रखिएगा। चलिए नाउ नेक्स्ट डायमेंशन याद रखें रशिया। मैंने इन दोनों के बारे में आपसे डिस्कस करा है, ये पांचों सागर से जो है गुजरता है। एक क्षेत्र के बारे में याद रखिए, इसे कहा जाता है, यह है रशिया का बेसिकली मैप, स्केल्ड नहीं है बट हाँ समझने के लिए पर्याप्त है। फाइन, याद रखें कि यहां पे आपको एक ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग दिखाई देगा जो सेंट पीटर्सबर्ग से स्टार्ट होता है और व्लादिवोस्तोक तक जाता है, यानी कि सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक तक का एरिया है। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग रशिया में आता है, विश्व के सबसे लंबे रेल मार्गों में से। कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है। और याद रखें ये जो व्लादिवोस्तोक है ये रशिया का जो है मेजर औद्योगिक अर्थात इंडस्ट्रियल पोर्ट है, इसको आपको याद रखना है। हमने रिवर्स देख ली, हमने पठार देख ली, हमने मैदान देख लिया, हमने जो देशों के बारे में हमें इसेंशियली पता होना चाहिए हमने वो देश वो जो है वो पार्ट कंप्लीट करा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सीरीज पसंद आ रही है, आप इसके नोट्स बना रहे हैं, आप इसे शेयर ज़रूर करें। देखिए मैं क्यों आपसे बार बार कहता हूं, उसका एक रीज़न है कि आपका जो शेयर होता है, जब आप इसे जो है कुछ लोगों तक पहुंचाते हैं तो ये हमें दिखता है, ये रिफ्लेक्ट होता है। फाइन, हमारे जो रीच है उसमें ये चीज़ दिखती है। तो आपका ये जो शेयर करना है, इट इज़ लाइक आप कह सकते हैं एप्रिसिएशन फॉर मी कि आप जो है वो मुझे आगे बढ़ा रहे हैं या हमारे वीडियोस को आगे बढ़ा रहे हैं।
ये इसेंशियल है, it is like a return gift from you, पहली बात। दूसरी चीज याद रखिए कि आपको मैं ये बार बार कहूंगा कि आपको जो है अगर आप इस माध्यम में तैयारी कर पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप आने वाले समय में सिलेक्शन ले सकते हैं। डिजर्विंग जो कैंडिडेट, देखिए ऐसा तो है, बिल्कुल है कि बैचेस में बहुत बच्चे होते हैं, बहुत सारे कोचिंग्स होते हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे बच्चे तैयारी करते हैं, बहुत सारे लोग तैयारी कराते हैं, लेकिन वास्तविकता में सिलेक्शन कहाँ होता है? वास्तविकता में सिलेक्शन ना रेसिप्रोकल होता है। रेसिप्रोकल क्या होता है? तो रेसिप्रोकल ये है कि मैं जो है वो पढ़ाना इंजॉय करूं और बच्चा जो है वो पढ़ना इंजॉय करे। अगर आप इसे इंजॉय नहीं करोगे, आपको इसमें मजा नहीं आएगा, तो दिन में दस बारह घंटे आप उस काम को दिल लगा कर नहीं करने वाले हो। तो ये तो बाय डिफॉल्ट है, आई लव टीचिंग, और मैं ये मानता हूं कि क्राउड अगर आपसे आएगा, मतलब एक वो बच्चा जो यहां पर बहुत समय से क्लास देख रहा है, जब वो उस भूख के साथ आएगा क्लास के अंदर, तो पढ़ाने में एक नेक्स्ट लेवल का जो है वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप कराता है टीचर भी, और बच्चे को भी वो चीज़ बहुत पसंद आती है, उसके दिमाग में भी जो है वो चीज़ें बेहतर तरीके से बैठती हैं। तो मेरा ये आप सभी को एडवाइस है, अगर आप वीडियो रोज़ देखते हैं तो आप ज़रूर आएँ पी टू आई बैचेस पे। फाइन, मैंने आपको बताया कॉस्ट आपको जो है वो मिनिमम पड़ेगी अगर आप इस कोड को यूज़ करते हैं। ये केवल और केवल इज लाइक अ एप्रिसिएशन, आपको कोई और कोड यूज करो बहुत बढ़िया है, बस आप आएँ, इस पर फोकस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.